खून देने के बाद भी राना नहीं बचा पाया वैजू को सब्सक्राइब करें इंडिया फोरूम्स हिंदी को और घंटी के निशान को दबाएं ताजा खबरों के लिए सीरल माटी से बधी डोर में आएगा बड़ा ट्विस्ट आप देख रहे हैं राना की जान बचाते बचाते वैजू अपनी जान दाओं पे लगा देती है राना को लगने वाली गोली वैजू अपने सीने पर ले लेती है और राना उसे इस हाल में तुरंथ हॉस्पिटल लेकर आता है यहां राना जब वैजू को अंदर ऑपरेशन थेटर में भेज रहा होता है तो उससे पहले उसका मंगत सूतर उतार लेता है और उसका सिंधूर पोश्टा है यह करते हुए जहां वैजू को तो बुरा लगता ही है आज पहली बार राना के सीने पे मानो खंजर चल रहा हो उसे इस बात का एसास तो है कि वो वैजू के साथ गलत नहीं बहुत गलत कर रहा है ट्विस्ट यह है कि यहां पर राना इस बात का उसे हसास है कि उसने वैजू के साथ बहुत गलत किया है और उसे वैजू की सारी पुरानी बाते याद आती हैं कैसे उसने वैजू को उस सुहाग रात वाले बेड के लिए बत्तमीजी से बात किया था, उसकी चरित्र पर इल्जाम लगाया था, कैसे उसने वैजू को घर से निकल जाने के लिए कहा था, वो सारी बाते एक-एक सीन बाई सीन राना के सामने आती है, वहीं आप देखेंगे अपरेशन थेयर्टर से बहार निकले गए और राना पूछेगा कैसी है वैजू ठीक है, तो पहले तो डॉक्टर बताएंगे कि उनकी कंडिशन बहुत खराब है, उन्हें ब्लड चाहिए और उनका ब्लड ग्रूप नहीं मिल रहा है, ऐसे भी राना कहता है, मैं यूनिवर को बता देगा.